तेरी रामायण का रावण हूं मैं।
अगर अवनी के लिए नहीं आया ना मैं, तो Singham असली मराठा नहीं।
तो फाइनली दोस्तों आज रिलीज कर दी गई है इंडियन सिनेमा की इस साल रिलीज होने वाली one of the most awaited film Singham Again. और दोस्तों इस फिल्म को देखने के बाद सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा दोस्तों कि जितना भी जल्दी हो सके इस फिल्म को जाकर सिनेमाघरों में देखिए, क्योंकि दोस्तों ये फिल्म इंडियन सिनेमा की ही नहीं बल्कि बॉलीवुड की one of the biggest blockbuster फिल्मों में से एक बनने वाली है। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म Singham Again के रिव्यू के बारे में। जानेंगे दोस्तों कि ये फिल्म आज बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल करने वाली है और आपको इस फिल्म को सिनेमाघरों में क्यों देखना चाहिए। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको इस फिल्म में किस एक्टर का काम सबसे अच्छा लगा और किसकी धमाकेदार एंट्री ने आपका दिल जीता। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों रोहित शेट्टी के डायरेक्शन में बनने वाली Singham Again एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है और रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स की पांचवी फिल्म है। फिल्म में दोस्तों आपको सुपरस्टार Ajay Devgan के अलावा Akshay Kumar, Ranveer Singh, Tiger Shroff, Deepika Padukone, करीना कपूर खान, Arjun Kapoor और जैकी श्रॉफ जैसे बड़े स्टार्स देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन दोस्तों लास्ट का जो क्लाइमेक्स के बाद इंट्रो वाला सीन है वह आपको सीटियां और तालियां बजाने का मौका देने वाली है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि लगभग ढाई घंटे लंबी Singham Again इंडियन सिनेमा की इस साल रिलीज होने वाली one of the massiest film है, जिसमें आपको सुपरस्टार Ajay Devgan की बेहतरीन डायलॉग डिलीवरी, उनकी बेहतरीन स्क्रीन प्रेजेंस और शानदार एक्शन देखने को मिलने वाला है। फिल्म में दोस्तों वो एक बार फिर से अपने आइकॉनिक कैरेक्टर Singham में आपको नजर आएंगे, जो कि अपनी वाइफ अवनी को बचाते हुए नजर आएगा। फिल्म का फर्स्ट हाफ काफी इंगेजिंग और एक्शन से भरा हुआ है, जिसमें आपको सुपरस्टार Ajay Devgan का बेहतरीन एक्शन देखने को मिलने वाला है। कश्मीर वाले सीन फिल्म में काफी अच्छे से दिखाए गए हैं। साथ ही साथ दोस्तों Arjun Kapoor को जिस तरह से फर्स्ट हाफ में ही दिखाया गया है वो काफी सरप्राइजिंग है। फिल्म में दोस्तों Arjun Kapoor का रोल काफी पावरफुल होने वाला है और यही वजह है दोस्तों कि इतनी बड़ी पुलिस फोर्स को एक साथ आना पड़ा। दोस्तों फिल्म का फर्स्ट हाफ एंगेजिंग है, जिसमें आपको एक्शन और कुछ कॉमेडी सीन्स देखने को मिलने वाले हैं। Ajay Devgan दोस्तों अपने पहले हाफ से ही ऑडियंस का दिल जीत लेंगे, जिनकी एंट्री और एक्शन दमदार है। फर्स्ट हाफ में दोस्तों आपको शक्ति शेट्टी यानी कि Deepika Padukone की भी एंट्री देखने को मिलने वाली है, तो वहीं दोस्तों Tiger Shroff की भी एंट्री फर्स्ट हाफ में ही आपको देखने को मिल जाएगी। तीनों ही एक्टर्स ने दोस्तों फिल्म में काफी गजब का काम किया है। तो वहीं दोस्तों जैकी श्रॉफ, Arjun Kapoor और करीना कपूर का भी जो काम है वो फर्स्ट हाफ में अच्छा देखने को मिल रहा है। रवि बसरूर का म्यूजिक दोस्तों अपने पहले हाफ में शानदार है और विजुअल्स आउटस्टैंडिंग है। सेकेंड हाफ दोस्तों फास्ट पेस्ड चलता है, जिसमें आपको बेहतरीन एक्शन सीन्स देखने को मिलने वाले हैं। Ranveer Singh, Akshay Kumar और Ajay Devgan की तिकड़ी दोस्तों फिल्म में एक बार फिर से धमाकेदार एक्शन करती हुई नजर आने वाली है। तो वहीं दोस्तों लास्ट का कैमियो एक बार फिर आपको सीटियां और तालियां बजाने पर मजबूर कर देने वाला है। दोस्तों बताते चले आपको कि सेकेंड हाफ में आपको जबरदस्त एक्शन सीन्स देखने को मिलने वाले हैं। रोहित शेट्टी ने दोस्तों जिस तरह से इतनी बड़ी स्टार कास्ट को फिल्म में बराबर लाइमलाइट दिया है वो दोस्तों काबिले तारीफ है। रोहित शेट्टी के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों फिल्म का स्क्रीन प्ले काफी कसा हुआ है, जो कि शुरू से आखिरी तक आपको बांधे रखता है। फिल्म की कहानी दोस्तों रामायण से प्रेरित है, लेकिन फिल्म में जिस तरह से उसे प्रेजेंट किया गया है वो शानदार है। फिल्म में दोस्तों Akshay Kumar की एक बार फिर हेलीकॉप्टर एंट्री आपका दिल जीतेगी और सीटियां बजाने पर मजबूर कर देगी। तो वहीं दोस्तों फिल्म का जो क्लाइमेक्स सीन है वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। यानी कि ओवरऑल बात की जाए तो दोस्तों ये फिल्म इस साल की one of the massiest film है, जो कि इस दिवाली के मौके पर हम सभी के लिए एक बेस्ट गिफ्ट है। फिल्म का एक्शन, स्टोरी और डायलॉग्स काफी बढ़िया है। रवि बसरूर का म्यूजिक आपके रोंगटे खड़े कर देगा। तो वहीं दोस्तों फिल्म में जो विजुअल्स यूज किए गए हैं वो भी काफी अच्छे नजर आते हैं। फिल्म दोस्तों एक ऐसे सब्जेक्ट के साथ दिखाई जा रही है जिससे कि हम बहुत ही जल्द कनेक्ट कर लेंगे और यही वजह है दोस्तों कि यह फिल्म इस साल दिवाली के मौके पर फैमिली के साथ एंजॉय करने वाली one of the best entertainer film है। फिल्म के अगर बॉक्स ऑफिस की बात की जाए तो दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपनी रिलीज से पहले ही कई सारे रिकॉर्ड्स अपने नाम कर चुकी है। फिल्म की एडवांस बुकिंग दोस्तों पीवीआर, आइनॉक्स और सिनेपोलिस को मिलाकर लगभग 15 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी थी, जबकि दोस्तों आज ये फिल्म मॉर्निंग में ओपन होने से पहले ही 18 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई ऑल ओवर इंडिया से ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर कर चुकी थी। लगभग 3500 स्क्रीन पर ऑल ओवर इंडिया और लगभग 5500 स्क्रीन पर दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने वाली Singham Again Ajay Devgan के कैरियर की भी सबसे बड़ी फिल्म बनने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म में जिस तरह का एक्शन और जिस तरह की धमाकेदार स्टार कास्ट हमें देखने को मिली है वो इस फिल्म को इंडियन सिनेमा की सबसे बड़ी ओपनिंग दिला रहे हैं। फिल्म दोस्तों आज मॉर्निंग से ही 50 से 55% की ऑक्यूपेंसी लेकर ओपन हुई, लेकिन दोस्तों जैसे जैसे इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से आउटस्टैंडिंग रिव्यूज मिलना शुरू हुए वैसे वैसे दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस में और ऑक्यूपेंसी में ग्रोथ देखने को मिली। फिल्म दोस्तों आफ्टरनून और इवनिंग के शो के साथ इस साल की one of the biggest grosser बनती हुई नजर आ रही है, जो कि अपने पहले ही दिन 50 करोड़ रुपए की ओपनिंग तो सिर्फ इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर ले रही है, लेकिन दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का अपने पहले ही दिन का कलेक्शन हिस्टोरिकल 80 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रहा है। दोस्तों बताते चले आपको कि फिल्म में आपको जो लास्ट का क्लाइमैक्स सीन देखने को मिलने वाला है वो तो रोंगटे खड़े करेगा ही, लेकिन दोस्तों सुपरस्टार सलमान खान की चुलबुल पांडे वाली एंट्री आपका दिल जीत लेगी। ओवरऑल दोस्तों ये फिल्म इस साल की one of the best entertainer film है, जिसे कि आप सभी को बड़े पर्दे पर ही एंजॉय करना चाहिए, वो भी अपनी फैमिली के साथ। आपको दोस्तों ये फिल्म कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर इस फिल्म के टिकट्स बुक कराइए, क्योंकि दोस्तों ये फिल्म इस दिवाली पर सबसे धमाकेदार फिल्म साबित होने वाली है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।